Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी कुरकुरा इंस्टेंट डोसा। तो ये डोसा बनाने के लिए आपको दाल या चावल भिगोने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसके लिए हम एक बाउल में एक कप के करीब चावल का आटा लेंगे। इसमें हम हाफ कप से थोड़ा सा कम सूजी ऐड कर देंगे और इसके बाद हम इसमें बाकी की चीज़ें जैसे कि हाफ टेबल स्पून या स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। इसके साथ ही हम इसमें हाफ टेबल स्पून के करीब जीरा ऐड कर देंगे। फिर हम इसमें वन फोर टेबल स्पून के करीब चिली फ्लेक्स ऐड कर देंगे। इसके बाद हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे जैसे कि बारीक कटा हुआ प्याज। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक कट कर लिया है। इसके बाद बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर देंगे। इसके साथ बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे और थोड़ा सा कद्दूकस की हुई गाजर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने आधी गाजर को कद्दूकस करके ऐड किया है। इसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे और इसका एक पतला सा घोल बनाकर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने लगभग तीन कप के करीब पानी इसमें ऐड किया है और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसे ऐसे लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे कि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। और लगभग एक मिनट अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं बैटर जो है पूरी तरीके से रेडी है। अब हम क्या करेंगे कि इसे थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। तो लगभग बीस मिनट के लिए हम इसे सेट होने के लिए रख देंगे, जिससे क्या होगा कि सूजी जो है वह अच्छे से फूल जाएगी और बैटर जो है वह अच्छे से तैयार हो जाएगा। तब हम इसका डोसा बनाकर रेडी करेंगे। तो लगभग बीस मिनट पूरे हो चुके हैं और सूजी जो है वह अच्छे से फूल चुकी है। तो अब हम इसके डोसा बनाएंगे। डोसा बनाने से पहले हम बैटर को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि जो सूजी और चावल का आटा नीचे बैठ गया है वह अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इसे ऐसे ही एक मिनट तक मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसका डोसा बनाकर रेडी करेंगे। तो ये बैटर हमारा पूरी तरीके से रेडी है। अब हम इसके डोसे बनाएंगे। तो डोसा बनाने के लिए हम एक तवे को हाई फ्लेम पर अच्छे से गर्म कर लेंगे और उस पर थोड़ा सा तेल लगाकर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। जैसे ही तवा जो है वो अच्छे से गर्म हो जाएगा, हम इस पर डोसे का बैटर डाल देंगे। तो ऐसे इसे किनारे से डालते हुए पूरे तवे पर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। जैसे ही डोसे के बैटर को हम तवे पर डाल देंगे, गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे मीडियम से लो फ्लेम पर हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि डोसे के बैटर को तवे पर ऐड करते समय तवा जो है वो बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए। इससे क्या होगा कि डोसा जो है बहुत ही ज़्यादा कुरकुरे और अच्छे बनेंगे। तो लगभग तीस से चालीस सेकंड के बाद आप देख सकते हैं डोसे की ऊपरी परत जो है पूरी तरीके से ड्राई हो चुकी है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगाकर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे और इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। तो लगभग एक से दो मिनट के बाद आप देख सकते हैं बीच में इसका कलर जो है हल्का सा गोल्डन ब्राउन दिख रहा है। इसका मतलब है डोसा जो है वो पूरी तरीके से सिक चुका है। अब हम इसे किनारों से स्क्रैप करते हुए निकाल लेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे।
तो आप देख सकते हैं डोसा जो है अच्छे से सिक कर तैयार है। ऐसे ही हम बाकी के डोसे बनाकर भी रेडी कर लेंगे। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप डोसा बनाना स्टार्ट करें तो उससे पहले एक बार बैटर को अच्छे से चला लें, जिससे कि सारी चीज़ें जो हैं आपस में अच्छे से मिल जाएंगी। तो आप देख सकते हैं डोसा बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही आसानी से जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। तो आप भी यह रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि आपको यह रेसिपी कैसे लगी। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, जिससे कि नई और मज़ेदार रेसिपीज़ के अपडेट आपको मिलते रहें। तो ये यहाँ पर हमारा दूसरा डोसा भी बनकर तैयार है। अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो इस डोसे को आप नारियल की चटनी, टमाटर की चटनी या लहसुन की चटनी के साथ किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, उसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें।